Hello friends, welcome to Amrita ki rasoi. आज मैं आपको बताऊंगी कि नर्म और मुलायम मेथी का thepla कैसे बनता है। तो प्लीज़ मेरे वीडियो को एंड तक देखिएगा और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ज़रूर इसको लाइक करिएगा। तो चलिए हम शुरू करते हैं। इसके लिए हमें one by four cup coriander leaves चाहिए, एक bunch मेथी का पत्ता चाहिए, उसको अच्छे से धो लीजिएगा, उसमें मिट्टी होती है और बारीक काटना है। जितना हम बारीक काटेंगे दोनों चीज़ हमारा thepla उतना ही अच्छा बनेगा। तो बहुत ही बारीक काटना है। और उसके बाद फिर हम आठ नौ लहसुन की कलियां ले लेंगे, दो इंच Ginger ले लेंगे और तीन चार Green Chilli ले लेंगे। थोड़ा सा पानी ऐड करके इसका पेस्ट बनाना है। और अब देखिए हमारा पेस्ट बनके रेडी हो गया है। चलिए डो बनाते हैं। एक कप आटा लेंगे और उसमें वन बाई फोर कप बेसन हम ऐड करेंगे और एक बड़ा चम्मच यानी 1 table spoon उसमें Maida ऐड करना है। उसके बाद उसमें हाफ टी स्पून अजवाइन ऐड करिएगा। इस तरह से क्रश करके देना है, उसकी खुशबू अच्छी आएगी। एक छोटा चम्मच नमक, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ी सी हल्दी पाउडर और एक बड़ा चम्मच कसूरी मेथी। उसको भी इस तरह से क्रश करके डालने से उसकी खुशबू बहुत ही लाजवाब आएगी। उसके बाद हम one four cup curd add करेंगे उसमें और जो पेस्ट रेडी किए थे वो इसमें ऐड करना है। फिर सारे INGREDIENTS को अच्छे से मिक्स कर लेना है। फिर हमने जो काट के रखा था ना धनिया और मेथी, वो भी इसमें ऐड कर लेंगे और फिर अच्छे से इसको एक दूसरे में मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हमें इसमें ऑयल ऐड करना है, करीब दो बड़ा चम्मच, और थोड़ा सा पानी ज़रूरत अनुसार ऐड करिएगा, बहुत ज़्यादा मत ऐड कर दीजिएगा, देखिएगा जितना ज़रूरत है। सॉफ्ट डो बनाना है और थोड़ा सा ऊपर ऑयल लगा के इसको हम 10 मिनट के लिए ढक के छोड़ देंगे। इस तरह से हम इसको ढक के छोड़ दे रहे हैं और जब हमारा 10 मिनट पूरा हो गया तो देख रहे हैं हमारा डो बिल्कुल सेट हो गया है। और हम थोड़ा सा सूखा आटा ले लेंगे या तेल भी ले सकते हैं थोड़ा सा हाथ में लगाने के लिए। और जो डो बना के रखे थे ना, उससे हम छोटा-छोटा बॉल बनाएंगे। और देखिए हमें इस तरह से रोल करना है। हाथ में आटा तेल लगाने से हमारा हाथ में बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है, वरना आटा सॉफ्ट है तो चिपक सकता है, इसलिए हमने तेल और आटा लगाया था। और फिर हमारा बॉल्स बिल्कुल रेडी हो गया। चलिए अब इसको रोल करते हैं। थोड़ा सा सूखा आटा लेके इस तरह से डस्ट कर लीजिए और जो हम बॉल बनाए हैं उसको धीरे-धीरे रोल करना, बहुत ज़्यादा प्रेस मत करिएगा, फिर वो टूट जाएगा, क्योंकि हमें ये पतला पतला बनाना है। और सूखे आटा में वापस से लगा के दोबारा रोल करिए और देखिए कितने अच्छे से ये रोल हो रहा है।
और आप देख सकते हैं कि मैं इसे कितना पतला पतला रोल कर रही हूँ तो ही ये बहुत ही नरम और मुलायम बन के रेडी होगा। देखिए मैं इस तरह से रोल करके रखी हूँ, बिल्कुल एक दूसरे में नहीं चिपक रहा है। चलिए इसको सेकते हैं। इसको मैं तवा पे डाल दी हूँ और थोड़ा थोड़ा तेल लगाना है एकदम हाफ़ टी स्पून और दोनों साइड लगाइएगा और धीरे धीरे फिर उसको फ्लिप करिएगा। अलट पलट करके सेकना है, बहुत ज़्यादा देर नहीं सेकना है क्योंकि ये पतला है तो तुरंत सेक जाएगा और ज़्यादा देर आप सेकिएगा तो ये हार्ड हो जाएगा। तो ये सब छोटी छोटी बातों का ध्यान रखना है यहाँ पे। और ये बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में, आप ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कि कैसा बना है। मेरे कमेंट सेक्शन नीचे जो दिया हुआ वहाँ बताइएगा। और देखिए कितना अच्छा से कलर आ गया और हमारा मेथी का ठेपला एकदम रेडी हो गया है। सफ़र में, लंच बॉक्स में आप आराम से इसको ले जा सकते, दे सकते हैं। किसी भी चीज़ के साथ सर्व करिए, चटनी, अचार, केचप, सॉस, Curd.